नमस्कार दोस्तों, उसे मौका देकर गलती की, छप्पन रन से मिली शर्मनाक हार से बौखलाए Dhawan, नए नवेले खिलाड़ी पर फोड़ा हार का ढिढरा। तो वो कौन से खिलाड़ी हैं जिस पर Shikhar Dhawan ने अजीबोगरीब बयान दिया है, बताएंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप भी Lucknow Super Giants के सच्चे फैन हैं तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मोहाली में पंजाब किंग्स और Lucknow Super Giants के बीच आईपीएल 2023 का अड़तीसवां मुकाबला खेला गया, जहां Dhawan की टीम को छप्पन रन से करारी मात मिली। इस शर्मनाक हार से कप्तान Shikhar Dhawan के चेहरे पर मायूसी साफ नजर आ रही थी। चलिए जानते हैं Shikhar Dhawan ने मैच के बाद पोस्ट प्रेजेंटेशन में क्या कहा है। दरअसल इस मैच में कप्तान Shikhar Dhawan टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए लखनऊ ने 20 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर दो सौ सत्तावन रन बना दिए। इसके जवाब में पंजाब की टीम 19.5 ओवर में 201 रन पर ऑल आउट हो गई। लखनऊ से मिली छप्पन रन से करारी शिकस्त से Shikhar Dhawan बहुत निराश दिखे। मैच प्रेजेंटेशन के दौरान उन्होंने बताया कि गेंदबाजों ने खूब रन लुटाए, एक्स्ट्रा गेंदबाज खिलाने का फैसला गलत था, यह एक सीख है। उन्होंने आगे कहा, हमने काफी रन लुटाए, मुझे लगा कि यह गेंद तेजी से बल्ले पर नहीं आएगी और सीधे फील्डर के पास जाएगी, हम प्लेयर को आउट कर पाएंगे। मुझे लगा कि अतिरिक्त गेंदबाज के साथ खेलने की मेरी रणनीति मुझ पर ही उल्टी पड़ गई। हमें आज एक स्पिनर की कमी भी खली है, यह मेरे लिए एक सीख है। अंत में Dhawan ने कहा, लिविंगस्टोन और यहाँ तक कि सैम करन भी वहाँ थे, इसीलिए हम शाहरुख खान को आगे बल्लेबाजी के लिए नहीं भेज पाए। गौरतलब है कि इस मैच में पंजाब की तरफ से सिर्फ अथर्वा टाडे ने बेहतरीन बल्लेबाजी की। उन्होंने अर्धशतकीय पारी खेली। अथर्वा टाडे ने 36 गेंदों पर 2 छक्का और 8 चौके की मदद से छियासठ रन की पारी खेली। वहीं रजा ने 36 रन बनाकर पवेलियन लौटे। पंजाब की गेंदबाजी बहुत ही लचर दिखी। अर्शदीप ने चौवन रन जबकि रबाडा ने बावन रन लुटाए। बता दें कि इस मैच में पंजाब किंग्स की तरफ से रबाडा ने 2 विकेट जबकि अर्शदीप, सैम करन और लिविंगस्टोन ने एक-एक विकेट लिया।